प्रकाश राजभर के सोशल मीडिया द्वारा एक वीडियो वायरल किया गया है जिसमें वो गेहूं काट रहे हैं, तो लोग कह रहे हैं कि बेटे को जिताने के लिए कुछ भी करेगा,
ओम प्रकाश राजभर <clears throat> हमारे बहुत पुराने मित्र हैं, दोस्त हैं। वो अब अच्छा काम कर रहे हैं। गेहूं काटना कोई बुरी चीज़ नहीं है, गेहूं ही उनको काटना पड़ेगा।
मंत्री हो गए हैं तो और इनके बेटे चुनाव लड़ रहे हैं।
मंत्री हो गए हैं तो मंत्री को बेटे की चिंता नहीं होगी, अपने तो हो गए, बेटा का भी तो भविष्य देखना है, वो काम कर रहे हैं।
तो बना देंगे भविष्य।
कहीं दूर तक तो दिखाई नहीं देता, बहुत दूर दूर तक नहीं दिखाई देता।
माफी भी मांग रहे हैं लोग दंडवत होकर के।
हाँ, ये तो सही है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को मठ पर भेजने भेजकर और सारे विरोधियों को गाली देकर माफ़ी मांगने से यदि क्षमा मिलता हो तो क्षमा ले ले, लेकिन ऐसा तो मैंने कभी क्षमा करते किसी को देखा नहीं है कि कोई क्षमा कर देगा इनको।
विधायक जी एक बहुत बड़ा उन्होंने एक बात कहा था आप ही के चुनाव में, उन्होंने कहा था राजभर और चौहान मिल जाएंगे तो बाकी सब हवा हो जाएंगे, जबकि आपके चुनाव में यह एकदम उल्टा दिखा। क्या यह घमंड टूट गया है ओम प्रकाश और चौहान का, जो राजभर और चौहान का गठबंधन का जो घमंड था विभिन्न पार्टियों को, वो घमंड आपके चुनाव से टूटा हुआ दिखता है क्या?
जात की बात कायर लोग करते हैं, जो कोई काम नहीं करना चाहते, जनता के बीच रहना नहीं चाहते, वह मौके का लाभ उठाने के लिए जात और बिरादरी की बात करते हैं। हमको तो सर्व समाज ने वोट दिया, चौहान भी दिया, राजभर भी दिया, सारे लोगों ने दिया।
जी,
इस बार घोसी लोकसभा में क्या होगा?
घोसी में समाजवादी पार्टी जीतेगी, भारी बहुमत से जीतेगी।
आप राजीव राय का प्रचार करते हुए नहीं दिख रहे हैं।
हम राजीव राय का प्रचार करते आप देख नहीं पा रहे हैं, हम किस गांव में नहीं जा रहे हैं। और जब जिस दिन से बिगुल बज जाएगा उसके बाद से आप देखिएगा।
टिकट में भी संशय है क्या?
अब यह फैसला तो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष करेंगे, वो अधिकार हम लोगों को नहीं है।
जी, कल आ रहे हैं मुख्तार अंसारी के घर पे अखिलेश यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, कुछ राजनीतिक बयार बहेगी क्या?
कल वो मुख्तार अंसारी के निधन पर आ रहे हैं और निधन पर कोई भी नेता पॉलिटिकल बात नहीं करेगा।
पांच बार विधायक रहे मुख्तार अंसारी अब मऊ में ही।
हमारे वो भी साथ दो बार विधायक रहे हैं, मुख्तार अंसारी भी हमारे साथ दो बार विधायक रहे हैं, उनके भाई पांच बार एम एल ए रहे हैं, एम पी भी रहे हैं,
जी जी जी
दो घर में भतीजे भी एम एल ए हैं।
जी
उन्नीस सौ बाईस में उनके परदादा ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट थे जब देश आज़ाद नहीं था।
जी
तो तो शुरू से राजनीति लोग करते हैं।
जी। क्या इस बार के लोकसभा चुनाव में जो राजनीति दिख रही है, भारतीय जनता पार्टी जीत का दावा कर रही है, समाजवादी पार्टी अपना प्रत्याशी जिस तरह से भी लोग दावेदारी कर रहे हैं, क्या लगता है कि काफ़ी उठापटक वाला घोसी की राजनीति रहेगी क्या?
घोसी में कोई उठा पटक है ही नहीं।
जी, बसपा ने अभी तक अपना प्रत्याशी नहीं घोषित किया।
एक बसपा ने भी संभवतः अपना प्रत्याशी बालकृष्ण चौहान को घोषित कर दिया है भीतर से,
जी
और यहाँ कोई उठा पटक नहीं है। यहाँ कोई पॉलिटिकल आदमी और समाजवादी पार्टी चुनाव जीतेगी यहाँ से।
जी।
बी जे पी के नेता कह रहे हैं कि ये समाजवादी वाले जान के बालकृष्ण चौहान को मैदान में उतारे हैं कि वोट काट लें।
समाजवादी पार्टी की बात छोड़िए, भाजपा का जो सही भी एक भी वर्कर है वह ओम प्रकाश राजभर को वोट नहीं करने जा रहा है।
देश और दुनिया की हर खबर से जुड़े रहने के लिए Vartalap TV को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। अब हर खबर आपके फोन पर।